हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। आज भाई अपन Leibnitz Theorem के एग्जांपल्स करने वाले हैं और अभी तक अगर आप लोगों ने Leibnitz Theorem का जो प्रूफ किया था अपन ने वो नहीं देखा है तो आई बटन पे जाके वो वीडियो देख सकते हो। तो सबसे पहला एग्जांपल आता है भाई find the nth derivative of x cube e की एक्स। तो सबसे पहले भाई Leibnitz Theorem के जो एग्जांपल्स हैं वो करने से पहले आप लोगों को जो Leibnitz Theorem की स्टेटमेंट है प्लस उसका जो मैथमेटिकल जो फॉर्मूला है वो याद होना चाहिए। U और v दो फंक्शन है किसके, x के, तो उनका nth derivative क्या होगा, u v का nth derivative u n v plus n c one u n minus one v one, n c t n c two u n minus two v two plus n c three u n minus three v three up to so on. उसके बाद यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ना वो ध्यान से सुन लेना क्या है। इसके अंदर भाई आप लोगों को u कौन सा फंक्शन लेना है और v कौन सा फंक्शन लेना है ये डिसाइड करना होगा क्वेश्चन करने से पहले। तो मैं आपको सिंपल सी बात बताता हूं भाई, v आप लोगों को वो फंक्शन लेना है जिसका आप डेरिवेटिव करो, क्या करो, डेरिवेटिव करो और वो क्या आ जाए भाई, जीरो आ जाए। अब डेरिवेटिव करो जीरो आ जाए, इसका मतलब क्या है, तो मैं आपको सिंपल भाषा में बताता हूँ। V मेरे पास कोई ऐसा फंक्शन होगा, मान के चलो मैंने ले लिया सिक्स, सिक्स एक्स स्क्वायर, जब मैंने इसका फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव किया twelve x, second time derivative किया ट्वेल्व, जब मैंने इसका थर्ड टाइम डेरिवेटिव किया तो क्या जाएगा, जीरो। क्यों? क्योंकि कांस्टेंट का क्या होता है, जीरो। तो आप लोगों को जो v है ना ऐसा फंक्शन लेना है जिसका second time, third time, fourth time या फिफ्थ टाइम किसी भी टाइम डेरिवेटिव करते टाइम वो वैल्यू क्या दे दे, जीरो दे दे। तो ऐसा फंक्शन आप लोगों को क्या लेना है, v लेना है, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखो क्वेश्चन है find the nth derivative of x cube e की एक्स। तो देखो e की ए एक्स का कितनी बार डेरिवेटिव कर लो क्या रहेगा, e की ए एक्स टर्म तो रही रहेगी। तो अब आप लोगों को v क्या लेना है, x cube लेना है। तो मैं यहां पर लिख देता हूं u is equal to e की ए एक्स और v is equal to x cube. अब मैंने v x cube क्यों लिया, क्योंकि देखो जब मैं इसका फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव करूंगा थ्री एक्स स्क्वायर, जब मैं इसका सेकंड टाइम डेरिवेटिव करूंगा सिक्स एक्स, और जब मैं इसका थर्ड टाइम डेरिवेटिव करूंगा तो क्या आएगा सिक्स, और जब मैं इसका फोर्थ टाइम डेरिवेटिव करूंगा तो क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। और यही मैंने आप लोगों को बताया था कि v ऐसा फंक्शन लेना है जिसका आप डेरिवेटिव करो और वो क्या आ जाए, जीरो आ जाए। अब यहाँ पर देखो u मेरे पास क्या है, e की ए एक्स। अब आप लोगों को पता होगा जब y मेरे पास e की एम एक्स की वन होता है तो इसका nth derivative का फॉर्मूला क्या होता है, m की पावर n e की एम एक्स। तो यहाँ पर मेरे पास y क्या दे रखा है, y दे रखा है e की ए एक्स। जब मैं इसका nth derivative करूंगा तो क्या आएगा, a की पावर एन ई की पावर ए एक्स, ये इसका क्या हो जाएगा, एनथ डेरिवेटिव। तो देखो u मेरे पास ये है तो इसका nth derivative क्या हो जाएगा, इसका nth derivative हो जाएगा a की पावर n e की ए एक्स। जब मैं इसका n minus one time derivative करूंगा तो वो क्या होगा, a की power n minus one e की ए एक्स। जब मैं इसका n minus two time derivative करूंगा n minus two ई की ए एक्स। जब मैं इसका third time derivative n minus three times derivative करूंगा तो a की n minus three ई की ए एक्स। ठीक है, अब आप लोगों को क्या करना है, Leibniz Theorem के अंदर जो ये स्टेटमेंट है इसके अंदर वैल्यूज पुट करनी है। अब क्या है, u v का nth derivative, u में मैंने क्या मानना है e की ए एक्स और v क्या मानना है भाई, मैंने v मानना है एक्स क्यूब। इसका क्या करना है, n time derivative करना है। तो जनरली क्या होता है भाई, u n into v, u n मेरे पास क्या है, u n है a की n e a x into में v, v मेरे पास क्या है एक्स क्यूब प्लस अब n C one, n C one u n minus one, u n minus one की वैल्यू क्या है a n minus one e की ए एक्स। उसके बाद we one, we one मेरे पास क्या है थ्री एक्स स्क्वायर प्लस उसके बाद देखो n C two, n C two u n minus two, u n minus two की क्या वैल्यू है a n minus two e की ए एक्स और साथ में क्या है we to, we to की वैल्यू क्या है मेरे पास सिक्स एक्स प्लस उसके बाद देखो n C three, n C three u n minus three, u n minus three क्या है मेरे पास a n minus three e की ए एक्स इंटू में we three, we three क्या है मेरे पास six plus n C four a n minus four e की ए एक्स और जब मैं इसका फोर्थ टाइम डेरिवेटिव करूंगा तो क्या आ जाएगा जीरो। तो ये ओवरऑल टर्म मेरे पास क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो इसीलिए मैंने कहा था v ऐसा फंक्शन लेना है जब आप उसका डेरिवेटिव करो ना तो वो क्या आ जाएगी जीरो, और जब मैं इसकी जीरो के साथ मल्टीप्लाई करूंगा तो आगे वाली सारी टर्म क्या हो जाएगी, नहीं आएगी। ठीक है, अब इसके अंदर क्या कुछ कॉमन आ रहा है, बिल्कुल कॉमन आ रहा है। इसमें क्या है ई की ए एक्स, ई की ए एक्स है, ई की ए एक्स, ई की ए एक्स, ई की एक्स कॉमन निकाल लो भाई, ई की ए एक्स कॉमन निकाल लिया, ए की n x cube plus n C one a की n minus one three x square plus यहाँ पर एन सी टू ए की n minus two six x plus n C three a की एन माइनस थ्री और सिक्स। ये मेरे पास क्या आ गया भाई, रिक्वायर्ड आंसर आ गया। एक कईयों को दिक्कत आ रही होगी कि मैंने यू एन निकाला तो ए एन ई की एक्स लिख दिया, क्यों लिखा, क्योंकि ये मेरे पास एनथ डेरिवेटिव का फॉर्मूला होता है। ठीक है, जो आपने सम डेरिवेट सम एनथ डेरिवेटिव, ठीक है, सम स्टैंडर्ड एनथ डेरिवेटिव जो आपने किए थे।
अब देखो अगर मैं n लिख रहा हूं तो nth time derivative आ रहा है, जब मैं n minus one लिख रहा हूं तो क्या आएगा n minus one, जब मैं n minus two लिखूंगा तो क्या आएगा n minus two, और जब मैं n minus three निकालूंगा तो क्या आएगा n minus three, ठीक है। तो u का n minus two time derivative a की पावर n minus two e की x, u का n minus three times derivative करेंगे तो a की power n minus three into e की ई एक्स। तो ये मेरे पास क्या हो गया भाई, ये Leibniz Theorem मैंने क्या किया, फॉर्मूला पुट किया और मेरे पास ये क्या आ गया, आंसर आ गया। तो आप लोगों को जब दो फंक्शन क्या हो प्रोडक्ट में गिवन हो तो इस तरह से क्या करना है, डेरिवेटिव फाइंड आउट करना है, ठीक है, nth derivative find out करना है। अब आप करते हैं भाई नेक्स्ट एग्जांपल। अब अपने पास भाई सेकंड एग्जांपल आता है, find the nth derivative of x square into sine x. तो आप लोगों को सिंपल सा बता रखा है, v कौन सा फंक्शन लेना है, v ओ फंक्शन लेना है जिसका आप डेरिवेटिव करो और वो क्या आ जाए, जीरो आ जाए, ठीक है। तो इसके अंदर आप इसको मानते हैं u और इसको क्या मानते हैं v। तो u है मेरे पास साइन x और u मेरे पास क्या है साइन x और v मेरे पास क्या है भाई, v है एक्स स्क्वायर। जब मैं इसका फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव करूंगा two x, second time derivative करूंगा क्या आएगा टू, और जब मैं इसका थर्ड टाइम डेरिवेटिव करूंगा तो क्या आ जाएगा जीरो। और भैया आप लोगों को पता है कि जब मेरे पास क्या गिवन हो, y is equal to sine a x plus b given हो, तो मैं इसका nth derivative कैसे निकालता हूँ, a की power n sine a x plus b plus n pi by two. Okay, इसका क्या होता है, nth derivative होता है। जब मैं इसको इसके साथ इसको कंपेयर करूंगा तो यहाँ पर y क्या दे रखा है, y दे रखा है sine one x plus zero, ठीक है। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, वन एक्स प्लस जीरो। तो a की वैल्यू क्या हो जाएगी, a की वैल्यू वन और b की वैल्यू जीरो। तो करो nth derivative क्या आ गया, a की वैल्यू n, तो a की पावर n क्या होगी, वन ही होगी, sine x plus n pi by two, ये इसका क्या होगा भाई, nth derivative होगा, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देते हैं sine x plus n pi by two, जब मैं इसका nth derivative निकालूंगा। जब मैं इसका u n minus one u n minus one derivative निकालूंगा तो वो क्या आएगा, साइन x plus N की जगह क्या आ जाएगा भाई, n minus one pi by two, ठीक है। x की जगह पे क्या आ जाएगा, n minus one pi by two, और u n minus two time derivative निकालूंगा तो क्या आएगा, sine x plus n minus two pi by two, ठीक है। ये मेरे पास क्या हो गया, u के डेरिवेटिव निकाल लिए, ठीक है। अब क्यों निकाले हैं, क्योंकि भाई ये अपने को फॉर्मूले के अकॉर्डिंग चाहिए। तो आप लोग जब क्वेश्चन करो ना, क्वेश्चन के अंदर पहला स्टेप आप लोगों का क्या होगा वो ध्यान से सुन लेना।
स्टेप नंबर वन के अंदर भाई आप लोगों को जो Leibniz Theorem है ना वो लिखनी है, ये वाली लाइन लिखनी है, ठीक है। अब ये वाली लाइन लिखने के बाद जो ये वाली स्टेटमेंट है या जो ये वाला फॉर्मूला है, ये लिखने के बाद आप लोगों को ये चीजें फाइंड आउट करनी है। ये चीजें फाइंड आउट करने के बाद आप लोगों को लिखना है putting the value of u, u n, u n minus one, u n minus two and v, v one, v two, v three in equation first we have. तो ये लाइन आपको लिखनी है। उसके बाद इसके अंदर जब आप वैल्यूज पुट करोगे तो u मेरे पास कौन सा फंक्शन है भाई, u मेरे पास है sin x, v कौन सा है एक्स स्क्वायर। इसको मेरे क्या करना है, इसका nth डेरिवेटिव निकालना है। तो करो वैल्यू पुट। मेरे पास u n क्या दे रखा है, u n दे रखा है sin x plus n pi by two. उसके बाद v, v क्या है मेरे पास एक्स स्क्वायर प्लस क्या होता है फिर n c one, n c one, उसके बाद u n minus one sine x plus n minus one pi by two. उसके बाद दे दिया भाई we one, we one क्या है two x plus n c two, n c two, u n minus two, u n minus two क्या है मेरे पास sine x plus n minus one pi by two, v two, v two क्या है मेरे पास two plus n c three, मेरे पास यू एन माइनस थ्री होगा साइन, या साथ साथ बोल दो एन माइनस, यहाँ पर टू आएगा भाई, ठीक है। यहाँ पर क्या लिखना है टू लिखना है क्योंकि आप सेकंड टाइम डेरिवेटिव कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या आएगा n minus three pi by two, और जब मैं वी थ्री लिखूंगा तो वी थ्री क्या आ गया मेरे पास जीरो। तो ये वाली टर्म क्या हो जाएगी पूरी जीरो, इससे आगे वाली टर्म नहीं आएगी, तो ये ये टर्म बच गई अपने पास। तो करो इसको सोल्व, सोल्व करेंगे तो इसको क्या लिख सकते हैं भाई sine x plus n pi by two into x square plus, ये हो गया मेरे पास n c one sine x plus, अंदर मल्टीप्लाई कर रहा हूँ n pi by two minus pi by two. मैंने जस्ट क्या किया पाई बाई टू को अंदर लेके गया, एन के साथ मल्टीप्लाई की एन पाई बाई टू, इसके वन के साथ मल्टीप्लाई की माइनस का pi by two into two x plus n c two sine x plus n pi by two minus pi by two करेंगे, देखो एन पाई बाई टू और ये मेरे पास क्या हो जाएगा two into pi by two. उसके बाद नेक्स्ट करेंगे, देखो अंदर मल्टीप्लाई करेंगे three pi by two, N C three sine, ये तो टर्म जीरो ही होगी, आगे लिखने की जरूरत ही नहीं है, ये पूरी टर्म क्या हो जाएगी भाई जीरो हो जाएगी, ठीक है। इसको लिखो भाई यहाँ तक।
अब बुक के अंदर जो दे रखा है ना, इस टर्म को सोल्व कर रखा है भाई, ठीक है। इस टर्म को सोल्व करने के लिए मैं आप लोगों को बताता हूँ इसको कैसे सोल्व करते हैं। तो ये वाली चीज़ मैं रफ कर रहा हूँ। पिछले क्वेश्चन में I think जो पिछला एग्जाम्पल था उसके अंदर ये सोल्व नहीं की थी मैंने, तो एक बार ही देख लो कैसे सोल्व करते हैं इसको। मैंने एनसीआर के लिए फॉर्मूला बताया था आप लोगों को, इसको थोड़ा ध्यान से देख लेना भाई। एनसीआर इसका क्या फॉर्मूला होता है, N factorial upon R factorial N minus R का फैक्टोरियल, ठीक है। ये मेरे पास क्या होता है भाई, फॉर्मूला होता है। अब देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है भाई, अगर मेरे को सोल्व करना है फाइव सी टू, इसको कैसे सोल्व करेंगे, five factorial upon two factorial, five minus three, sorry five minus two करेंगे तो क्या आ जाएगा, थ्री फैक्टोरियल। और इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, five into four into three factorial upon two factorial into three factorial. Three factorial से three factorial cancel out, two factorial की वैल्यू क्या होती है टू, और टू से टू इसको कैंसिल करेंगे तो आंसर क्या आ गया, टेन आ गया, ठीक है। अब देखो इसको कैसे सोल्व करना है वो भी देख लो एक बारी। यहाँ पर लिखा हुआ है एन सी वन, <clears throat> क्या लिखा हुआ है, एन सी वन, इसको क्या लिख सकते हैं, एन फैक्टोरियल अपॉन वन का factorial upon one factorial into N minus one factorial, ठीक है। अब देखो फाइव फैक्टोरियल की वैल्यू क्या होती है भाई मेरे पास, five into four into three into two into one, यानी कि पांच में से एक कम कर रहे हैं, चार में से फिर एक कम कर रहे हैं, तीन में से एक कम कर रहे हैं। तो एन फैक्टोरियल की वैल्यू क्या होगी भाई, N into N minus one factorial, या इसको लिख सकते हैं आगे N minus two factorial, N minus three factorial, ठीक है। तो मैं इसको कहाँ तक लिख रहा हूँ, एन माइनस वन फैक्टोरियल तक लिख रहा हूँ। नीचे क्या है, one factorial N minus one factorial, ये क्या हो गया भाई, कैंसिल आउट, तो ये आंसर क्या आ गया, एन आ गया। तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, देखो सोल्व करके बताता हूँ आप लोगों को। Sine x plus N pi by two, यहाँ पर x square plus N C one को मैं क्या लिख सकता हूँ, एन लिख सकता हूँ, ये टू एक्स को आगे ले आए, टू एन एक्स, ठीक है, ये टू एक्स को मैं आगे ले आया, ये क्या हो गया, two N x sine x plus N pi by two minus pi by two, ठीक है। फिर प्लस यहाँ पर क्या है, एन सी टू, तो एन सी टू को भी सोल्व करते हैं भाई। एन सी टू मेरे पास क्या होता है, N factorial upon two factorial, और यहाँ पर क्या आ जाएगा भाई, N minus two factorial. N factorial को क्या लिख सकते हैं, N into N minus one N minus two का factorial upon two factorial into N minus two factorial. N minus two से एन माइनस टू गया, और टू फैक्टोरियल की वैल्यू क्या होती है, टू, तो इसकी वैल्यू क्या आ गई, N into N minus one upon two. तो इसकी जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, इसकी जगह ये वाली टर्म लिख सकते हैं, तो N into N minus one upon two.
ठीक है, एक टू ये था, इसको यहाँ लिख दिया, तो इस टू से ये टू कैंसिल आउट हो गया, यहाँ पर क्या बच गया, sine x plus n pi by two minus pi by two, और एक टू है यहाँ पर क्या बच गया, पाई, इस टू से ये टू कैंसिल आउट हो गया। अब भाई देखो बुक वाले ने एक स्टेप और कर रखा है, वो और देख लो, sine x plus n pi by two x square plus two n x cos, इसको लिख सकते हैं x plus n pi by two और plus n into n minus one sine x plus n pi by two. अब ये दो चीजें देखो, मैंने इस टर्म को क्या लिख दिया, cos x plus n by two, और इसको क्या लिख दिया, इसको लिख दिया sine x plus n by two. दो प्रॉपर्टी यूज करिए भाई, sine 90 minus theta, sine 90 minus theta क्या होता है भाई, कोस थीटा। उसके बाद साइन पाई माइनस थीटा, ये मेरे पास क्या होता है भाई, साइन थीटा ही होता है। ठीक है, साइन पाई माइनस थीटा मेरे पास क्या होता है, साइन थीटा होता है। तो देखो साइन ये 90 है, 90 माइनस थीटा ये क्या हो गया, कोस थीटा, और पाई माइनस थीटा ये क्या हो जाएगा, साइन थीटा। तो ये मेरे पास क्या आ गया भाई, आंसर आ गया। ठीक है, कोई दिक्कत भाई, बिल्कुल आसान एक्सरसाइज है, बस आप लोगों को क्या करना है, ये वाली स्टेटमेंट याद होनी चाहिए, उसके बाद ये स्टेटमेंट लिखनी है। स्टेप सेकंड में आप लोगों को यू यू यू, यू का एन एथ डेरिवेटिव, यू का n minus one derivative, u का n minus two th derivative, उसके बाद v, v one, v two, v three ये निकालने, उसके बाद स्टेटमेंट में वैल्यू रखनी। इसके अंदर जो मेन चीज़ है ना जो याद रखने की, वो यही है कि u कौन सा फंक्शन लेना है, v कौन सा फंक्शन लेना है। v ओ फंक्शन लेते हैं जिसका जो डेरिवेटिव है ना जल्दी से क्या हो जाए, जीरो हो जाए। अब इससे रिलेटेड एक, एक एग्जाम्पल और है, ठीक है, वो भी आप लोगों को मैं करा देता हूँ। तो तीन ही टाइप है इसके अंदर, जस्ट वो तीनों टाइप अगर आप लोग कर लेते हो ना तो इसके अंदर आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं आएगी। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल है भाई अपने पास, if y is equal to sine into m sine inverse x, proof करनी है ये वाली टर्म प्लस ये वाली टर्म, ठीक है। तो ये जो फर्स्ट है ना, ये आप पहले कर चुके हैं, आप लोगों को पता होगा कैसे प्रूफ करते हैं, फिर भी एक बार ये आप लोगों के लिए दोबारा से करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले सॉल्यूशन के अंदर आप y मानते थे, y is equal to sine into m sine inverse x, उसका क्या करते थे, फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव निकालते थे। तो क्या होगा, साइन, साइन का करेंगे तो cos m sine inverse x, उसके बाद जब साइन इनवर्स एक्स का करेंगे तो m by one minus x square. Okay, अब आप लोगों को पता होगा जब मैं साइन इनवर्स एक्स का क्या करता था, साइन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन करता था वो क्या आता था, one by one minus x square, ठीक है। अब आप लोगों को क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लाई करनी है, करो क्रॉस मल्टीप्लाई। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा one minus x square y one, one minus x square y one is equal to cos m sine inverse x into m. अब क्या करते थे, स्क्वेयरिंग बोथ साइड, ठीक है, मैं लिख नहीं रहा हूँ भाई, स्क्वेयरिंग बोथ साइड, स्क्वेयर करेंगे तो वन माइनस एक्स स्क्वेयर, यहाँ पर क्या आ जाएगा y one is equal to y one का स्क्वेयर होगा, उसके बाद cos square m sine inverse x और यहाँ पर क्या बच गया, एम स्क्वेयर बच गया। अब भाई देखो cos square m sine inverse x को क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं one minus sine square m sine inverse x into में एम स्क्वेयर, ठीक है। इस साइड ये चली रही है one minus x square y one का स्क्वेयर, ठीक है। अब sine square m sine inverse x, ये देखो y की वैल्यू क्या है मेरे पास, y है sine m sine inverse x, और यहां से स्क्वायर करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, y square is equal to sine square, ये वाली टर्म बन गई, तो मैं इसको लिख सकता हूँ one minus x square y one का square is equal to one minus y square, यहाँ पर क्या आ जाएगा एम स्क्वायर। अब अपने को क्या करना है, इसको डिफ्रेंशिएट करना है, तो करो differentiate, differentiate both side with respect to x, differentiate both side with respect to x। तो फर्स्ट फंक्शन है डिफरेंशिएशन ऑफ फर्स्ट, कैसे भी कर लो भाई, वन माइनस एक्स स्क्वायर, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो two y one y two, जब वाई स्क्वायर का करेंगे, वाई वन का स्क्वायर का करेंगे तो टू वाई वन, और जब वाई वन का करेंगे तो क्या आ जाएगा वाई टू, उसके बाद प्लस वाई वन का स्क्वायर एज it is, और जब मैं इसका करूंगा तो ये क्या आ जाएगा टू एक्स माइनस का टू एक्स, तो यहाँ पर लिख देते हैं माइनस, ठीक है, इज इक्वल टू, जब आप इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो एम स्क्वायर तो कांस्टेंट है, और यहाँ से करेंगे तो क्या आएगा वन का जीरो माइनस का two y into y one, ठीक है। अब क्या करना होता है, टू वाई वन से डिवाइड कर दो, टू वाई वन से डिवाइड करेंगे, two y one two y one two y one, ठीक है, दोनों साइड क्या कर दिया टू वाई वन से डिवाइड, तो टू वाई वन से टू वाई वाई वन कट जाएगा, यहाँ पर क्या बच जाएगा one minus x square into y two minus का वाई वन एक्स माइनस का वाई वन एक्स, और ये is equal to minus का एम, यहाँ पर क्या बचेगा टू वाई वन से कहेंगे तो वाई वन, ठीक है। अब इसको ऊपर लेके आ रहा हूँ मैं, ये एम स्क्वायर है भाई, ठीक है, one minus x square y two minus y one x, ये माइनस का है इस साइड लेके आएंगे तो प्लस का, प्लस का m square y equal to zero. तो यही अपने को देखो प्रूफ करना था, तो अपन ने ये पहला स्टेप कर दिया प्रूफ करने के लिए। इसके अंदर स्टेप्स याद रखने होंगे भाई। सबसे पहले क्या करते हैं y, फिर उसका फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, स्क्वायर करते हैं, स्क्वायर करने के बाद उसको डिफरेंशिएट करते हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो अपने पास ये आंसर आ जाता है। कोई दिक्कत?
लिख लो भाई इसको एक बार। अब भाई नेक्स्ट स्टेप क्या रखा अपने को, ये प्रूफ करना है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, इसका कर रहा हूँ differentiating equation second up to nth time, up to nth time, ठीक है। अब यहां पर है ना, आप लोगों को समझना है भाई, ये देखो क्या समझने वाली बात है, ये मेरे पास एक फंक्शन, ये मेरे पास दूसरा फंक्शन, तो u into we, जब दो फंक्शन की प्रोडक्ट हो तो उस टाइम पे क्या यूज करते हैं, Leibniz Theorem. ये मेरे पास फर्स्ट u, ये मेरे पास v, तो दो फंक्शन की क्या हो, u into we यानी कि प्रोडक्ट हो तो उस टाइम पे क्या करेंगे, Leibniz Theorem. और ये मेरे पास क्या है, एक ही फंक्शन है, तो y का nth derivative y n हो जाएगा। तो सिंपल सी बात है, अपने को क्या यूज करना है, अभी तक क्या करते आ रहे थे, एक ही बारी Leibniz Theorem यूज कर रहे थे, यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, many times Leibniz theorem use करनी पड़ेगी। तो आपको मैं स्टेप वाइज बताता हूँ सोचना कैसे है, ठीक है। उसके लिए क्या करना, आप लोगों को ये लिखना है वन माइनस एक्स स्क्वायर और वाई टू। अब आप लोगों को सोचना है कि फर्स्ट फंक्शन, जैसे मैंने आपको बताया था u और v कौन सा फंक्शन लेना है, v o function लेते हैं जिसका जब आप डेरिवेटिव करें वो क्या आ जाए, जीरो आ जाए। तो यहाँ पर देखो जीरो किसका आ सकता है भाई, वाई टू का करेंगे तो एक बार करेंगे तो वाई थ्री, दो बार करेंगे तो वाई फोर, ये चलता जाएगा। बट एक्स स्क्वायर है ना, क्या है, वन माइनस एक्स स्क्वायर। जब मैं ये फंक्शन मान लेता हूँ क्या, v, क्या मान लेते हैं भाई, v one minus x square. जब मैं इसका फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव करूंगा तो क्या आएगा, माइनस का टू एक्स, ठीक है, वन का जीरो, इसका क्या होगा, माइनस का टू एक्स। जब मैं इसका सेकंड टाइम डेरिवेटिव करूंगा माइनस का टू, और जब मैं इसका थर्ड टाइम डेरिवेटिव करूंगा तो क्या आएगा, जीरो। You मेरे पास क्या है भाई, यू मेरे पास वाई टू है, ठीक है। अब वाई टू का nth derivative कैसे निकालते हैं देख लो, यू दे रखा है वाई टू, यू क्या दे रखा है वाई टू। जब मैं इसका एक बार डेरिवेटिव करूंगा तो क्या आएगा वाई थ्री, जब मैं इसका दो बार डेरिवेटिव करूंगा तो क्या आएगा वाई फोर, जब मैं इसका तीन बार डेरिवेटिव करूंगा तो क्या आएगा वाई फाइव, और जब मैं इसका nth time derivative करूंगा तो एक चीज देखो भाई, जब मैं इसका एक बार डेरिवेटिव कर रहा हूं ना तो यहाँ पर क्या आ रहा है टू। जब मैं इसका सॉरी ये जैसे u था मेरे पास क्या था वाई टू, जब मैं इसका एक बार डेरिवेटिव कर रहा हूँ ना तो क्या आ रहा है वाई थ्री, जब मैं इसका दो बार डेरिवेटिव कर रहा हूँ तो क्या आ रहा है वाई फोर, जब मैं इसका तीन बार डेरिवेटिव कर रहा हूँ तो क्या आ रहा है फाइव, यानी कि दो ज्यादा आ रहे हैं ना। तो जब मैं इसका वाई nth time derivative करूंगा तो दो ज्यादा आएगा तो क्या हो जाएगा वाई एन माइनस टू, ठीक है। अब यहाँ पर देखो जब मैं इसका nth time derivative करूंगा तो क्या आएगा वाई एन प्लस टू।
जब मैं इसका n minus one time derivative करूंगा तो इसकी जगह मैं n minus one रख दो n की जगह, तो n minus one रखेंगे तो ये क्या आएगा, n minus one, n plus one आएगा, ठीक है। जब मैं इसका n, n की जगह क्या रख दो, n minus one, तो टू माइनस वन क्या बच जाएगा, वन। जब मैं इसका n minus two time derivative करूंगा तो क्या आएगा, y n आएगा, ठीक है। अब जस्ट क्या करो, जो अपने पास Leibniz Theorem थी ना, Leibniz Theorem की स्टेटमेंट, इसके अंदर वैल्यू रख दो। तो वैल्यू रखेंगे तो देखो u n, u n मेरे पास क्या है, u n है मेरे पास n plus two, उसके बाद v, v क्या है मेरे पास one minus x square plus. अब देखो n C one, n C one को क्या लिख सकते हैं, मैं बता चुका हूं एन सी वन को क्या लिख सकते हैं, फिर भी एक बार ही देख लो। एन सी वन को लिख सकते हैं भैया आप, एन सी वन को लिख सकते हैं n factorial upon one factorial और एन माइनस वन फैक्टोरियल, और ये मेरे पास क्या जाता था, एन आ जाता था, ठीक है। तो इसको क्या लिख सकते हैं, एन लिख सकते हैं एन सी वन को। यू एन माइनस वन कितना है मेरे पास, वाई एन प्लस वन और इनटू में we one, we one की वैल्यू क्या है, माइनस का टू एक्स, फिर प्लस का sign. N C two, N C two को क्या लिख सकते हैं भाई, n factorial two factorial n minus two factorial, ये मेरे पास क्या हो जाएगा, n into n minus one by two factorial, ठीक है। ये दिखाई दे रहा होगा भाई आप लोगों को, हाँ दिखाई दे रहा है। तो इसकी जगह क्या लिख सकते हैं, n into n minus one by two, किसकी जगह, n C two, u n minus two, u n minus two मेरे पास कितना है, वाई एन, और यू एन माइनस टू, और मेरे पास we to की वैल्यू क्या है, माइनस का टू प्लस you three लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसके अंदर जब आप we three लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ये जस्ट मैंने क्या किया, जो ये मेरे फर्स्ट फर्स्ट टर्म थी मैंने इसका एनथ डेरिवेटिव निकाल लिया, ठीक है। अब आप लोगों को क्या करना है, सिमिलर वे में ये आप अलग अलग भी कर सकते हो, ठीक है। इसको मार्क कर देना थर्ड। अब आप लोगों को क्या करना है, एक ये y1 दे दिया और एक क्या दे दिया x, दो फंक्शन की प्रोडक्ट है, तो अपने को क्या करना होगा, Leibniz Theorem का यूज करना होगा। तो अपने पास क्या दे रखा है, y1 one into x, ठीक है। V कौन सा फंक्शन लेते हैं जिसका डेरिवेटिव भाई जल्दी से जीरो हो जाए, तो x है, फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव करूंगा वन, सेकंड टाइम डेरिवेटिव करूंगा जीरो। मेरे पास क्या है, ये फंक्शन है, कुछ भी मान लो u, u is equal to y one, तो जब मैं इसका nth time derivative करूंगा तो क्या आएगा, y n plus one. क्यों होगा, देखो u क्या है मेरे पास y one, जब मैं इसका फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव करूंगा तो y to, जब मैं इसका सेकंड टाइम डेरिवेटिव करूंगा तो क्या आएगा y three. देखो जब मैं फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव कर रहा हूं तो y to आ रहा है, जब मैं सेकंड टाइम डेरिवेटिव कर रहा हूं तो y three, यानी कि एक ज्यादा। तो जब मैं इसका nth time derivative करूंगा तो क्या आएगा y n plus one, ठीक है। जब मैं इसका n minus one time derivative करूंगा तो क्या आएगा y n आएगा। अब क्या करो, Leibniz Theorem की स्टेटमेंट है जो उसके अंदर वैल्यूज पुट करो, तो u n, u n मेरे पास क्या है यहाँ पर y n plus one into में v, v क्या है x, तो लिख दिया x plus, उसके बाद क्या है n C one, N C one को क्या लिख सकते हैं n, वहां पर लिख रखा है। उसके बाद u n minus one, u n minus one मेरे पास क्या हो जाएगा वाई एन, ठीक है। उसके बाद we one, we one की वैल्यू क्या है वन प्लस, आगे लिखने की जरूरत ही नहीं है क्यों, क्या हो जाएगा जीरो। अब आप लोगों को क्या करना है, इनको कंबाइन करना है, ठीक है। एक टर्म ये बच गई, तो y है, y का nth time derivative करेंगे तो क्या आ जाएगा y y n आ जाएगा। अब आप लोगों को इसको कंबाइन करके लिखना है, ये इक्वेशन थर्ड आ गई, ये इक्वेशन फोर्थ आ गई और ये इक्वेशन फिफ्थ आ गई। इन तीनों को कंबाइन करके लिखना होता है भाई। कंबाइन करके कैसे लिखेंगे, सबसे पहले इसका nth derivative जो फाइंड आउट किया था, ये था nth derivative, ये हो गया y n plus two one minus x square, यहाँ पर माइनस का साइन आगे आ जाएगा भाई, माइनस टू एन एक्स, ठीक है, टू एक्स को आगे ले आया, वाई एन प्लस वन, उसके बाद प्लस ये टू से टू कैंसिल, माइनस का आगे आ गया, यहाँ पर minus n into n minus one y n, ठीक है। अब देखो इसका मैंने फाइंड आउट कर दिया, बीच में साइन किसका है माइनस का। अब इसका nth derivative क्या आया था, ये रहा भाई y n plus one into x plus n y n, ठीक है, एन वाई एन, आगे टर्म क्या आई थी जीरो। उसके बाद इसका nth derivative, बीच में साइन प्लस का एम स्क्वायर, वाई का nth time derivative करेंगे तो वाई एन, ये किसके बराबर आ जाएगा जीरो। और ऊपर देख लो भाई, यही चीज अपने को क्या करनी थी, प्रूफ करनी थी। तो भाई इस तरह के जो क्वेश्चन आते हैं ना कि एक से ज़्यादा nth time derivative करने हो अपने को फंक्शन के, तो उनका अलग अलग कर लेना, ठीक है, कुछ इस तरह से जैसे मैंने किया है। अगर अलग अलग करोगे तो आपके क्वेश्चन के जो मिस्टेक के चांसेस हो जाते हैं ना वो कम होते हैं, और आप दो चार बार प्रैक्टिस कर लोगे ना तो ये करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। जो मैंने ये स्टेप किए ना ये करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, आप डायरेक्ट ये कर सकते हो, ठीक है। एक बार फिर से देख लो, ये वाला स्टेप आप लोगों को समझ में आ गया। nth derivative के टाइम क्या करना है, मैंने इस इक्वेशन का डायरेक्ट nth time derivative कर दिया। तो अब मेरे को क्या करना पड़ेगा, एक बारी Leibniz Theorem यहाँ पर यूज होगी, एक बारी Leibniz Theorem यहाँ पर यूज होगी, और ये तो डायरेक्ट ही हो जाएगा वाई एन। तो इसकी जगह Leibniz Theorem यूज करने के लिए मैंने क्या किया, इसको अलग कर लिया। तो v कौन सा फंक्शन लेते हैं जिसका nth time derivative कर, जिसका डेरिवेटिव करें और जल्दी से जीरो आ जाए। तो v को मैंने क्या मान लिया वन माइनस एक्स स्क्वायर, इसका फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव किया माइनस का two x, second time derivative किया माइनस का टू, और थर्ड टाइम डेरिवेटिव किया तो क्या आ गया जीरो। उसके बाद देखो u कौन सा फंक्शन है y two, first time derivative किया तो क्या आया था वो मैंने आपको बता दिया था, फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव किया y three, second time derivative किया वाई, फर्स्ट टाइम डेरिवेटिव किया y three, second time derivative किया y four, third time derivative किया वाई फाइव, यानी कि दो ज्यादा आ रहा है तो यू एन क्या हो जाएगा y n plus one, n plus two, तो एन माइनस वन निकाला, एन माइनस टू किया। फिर जो ये वैल्यू आई ये डायरेक्ट आपने क्या की Leibniz Theorem की स्टेटमेंट में प्रूफ कर वैल्यू रख दी, और वैल्यू रखने के बाद अपने पास ये आंसर आ गया। सिमिलरली इसको भी मैंने अलग से लिख लिया।
You we मानना एक्स, यू मानना वाई वन, इसको सोल्व किया और दोनों को क्या कर दिया, कंबाइन करके लिख दिया। मेरे पास क्या आ गया, एनथ डेरिवेटिव आ गया, और यही अपने पास क्या होता है भाई, आंसर होता है। तो आई थिंक आप लोगों के जो भी Leibnitz Theorem से रिलेटेड एग्जाम्पल थे वो सारे कंप्लीट हो गए, खुद से प्रैक्टिस कर लेना, इसी कंसेप्ट का यूज़ किया गया है, ठीक है। अगर कोई दिक्कत हो तो Instagram आईडी पे पूछ सकते हो। उसके अलावा अगर आप, आप लोगों को नोट्स चाहिए तो उसके लिए Telegram चैनल ज्वाइन कर लो भाई, पी सी एम बाई एक, ठीक है। ये अपना Telegram चैनल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है, वहाँ पर आप लोगों को सारे नोट्स प्रोवाइड कर दिए जाते हैं। Thanks for watching Creative Study Ak, और हाँ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दिया करो।